मुरमयारुग देश के रहवया हो जोहार एक लंबा अगोरा के बाद फिर एक घाउं आप जम्मो मन के बीच मन की बात जन की बात जन जन की बात जन मन की बात एक हर सिलसिला चालू करत हन चुनाओ के आपा धापी मा तो व्यस्तता तो बहुत रहिस फिर मन की बात के जिन मंजा है वो गायब रहिस एक कमी महसूस करत रहों अपन मन के बीच बैट के हलका फुलका महौल मा एक सो तीस करोड देशवासी के परिवार के एक स्वजन के रूप मा कईयों बात सुनत रहें दोरावत रहें और कभू कभू अपने बात अपन मन बर प्रेणा बन जात रहिस आप मन कलपना कर सका थाओ कि ये बीच के कालखंड कैसे गे हो ही इतवार आखरी इतवार ग्यारा बजे महूला घलो लगत रहिस कि अरे कुछू छूट गे है आप मनला घलो लगत रहिस ना खचित लगत हो ही शायद ये कोनो निर्जीव कारिक्रम नहीं रहिस ये कारिक्रम मा जीवन तता रहिस अपना पन रहिस मन के लगाओ रहिस दिल के जुडाओ रहिस और वेखरे कारण बीच के जेन बखत रहिस वो बखत मुला अबड कठिन लगिस मैं हर पल कुछ कमी महसूस करत रहूं और जब मैं मन की बात कर थाओं तब भले बोल थाओं मैं हाओं अखर शायद मोर है आवाज मोर है फिर कथा आप मन के है पुरुशार था आप मन के है पराक्रम आप मन के है मैं तो खाली मोर आखर मोर बानी के उप्योग करत रहूं और एकरे कारण मैं ये कारे क्रमल नहीं, आप मन के कमी महसूस करत रहें। एक खालीपन महसूस करत रहें। एक घौत मन करिस कि चुनई खतम होए के तूरते बाद आप मन की बीच आ जाओं। फिर लगिस नहीं, वो इतवार वाले क्रम बने रहना चाही। फिर ये इतवार हा छोटे छोटे हलका फुलका, समाज, जिन गीमा, जिन बदलाओं के कारण बन थे। एक रकम ले उखर ये सिलसिला, एक नवा भावनाला जनम देवत और एक रकम ले न्यू इंडिया के भावनाला ताकत देवत ये सिलसिला आगू बढ़ है। पाच्छु महीना कईयों संद जिसा आये है, जिन मां लोगनमन कहें हैं कि वो मन की बातला मिस करत रहिन। जब मैं पढ़ थाओं, सुन थाओं, तो मुला बने लग थे। मैं अपनापन महसूस कर थाओं। कभू कभू मुला लग थे कि ये मुर स्वले समस्टी के जात्रा है, ये मुर अहमले वयम के जात जात्रा है, मुर बर आपके संग मुर ये मौन समवाद एक रकम ले, मुर अध्यात्मिक जात्रा के अनुभूती के घलो अंश रहिस। कईयों मन खे मन चुनई के आपा धापी मां मैं किदारनात काबर चले गय। बहुत अकन सवाल पूछे हैं। आप मन के हक है, आपके जि लग थे कि अगर मैं वो दिशा मत चल पड़ हूँ, तशायद मन की बात के रूप बदल जाही। अव इही पाय के चुनई के ये आपा धापी, जय पराजय के अनुमान, अभी पूलिंग बाचे रहिस, ओ मैं चल पड़े हूँ। जादा तर मन खे मन एकर राजनीतिक मायने निकाले हैं। मोर बर मोर ले मिले के वो मौका रहिस, एक रकम ले मैं खुद ले मिले बर चले के रहूँ, मैं आउ बात मनला आज नहीं बतावाँ। फिर अतका जरूर कहूँ कि मन की बात के ये अलप विराम के कारण जिन खालीपन रहिस, केदार के घाटी मा, वो एकांत गुफा मा, शायद वो कुछ भरे के मौका जरूर दे रहिस। बाकी आपके जिग्यासा है, सोस्थाओं, कभूं उखर चर्चा घलो करहूं, कब करहूं, मैं नहीं कहीं सकाओं, फिर करहूं जरूर। काहे कि आप मन के मोर उपर हग बन थे। जैसे के दार के बिसैमा, लोग महसूस कर रताओं। आघूमा रख थें, और संगे संग उखर समाधान घलो बता थें। मैं हाद देखे हाओं कि चिठी मन मा लोगन समस्या के तो वर्णन कर थें, फिर ये घलो बिसेस्ता है कि संगे संग समाधान की घलो कुछू नकुछू सुझाओ, कुछू नकुछू गल्पना, प्रत्यक् या परोक्ष रूप मा प्रगट कर दे थें। मने एक रकम ले समस्या मन के समाधान, समाज व्यापी कईसे हुए, एकर जलक आप मन के गोठमा मैं महसूस कर थाूँ। मन की बात देश और समाज वर एक दरपन कस है। ये हमनला बता थे कि देशवासी मन के भितरी अंदुरूनी मजबूती ताकत और प्रतिभा के कोनों कमी नहीं है। जरूरत है वो मजबूती और प्रतिभाला समोय के, और सरप्रदान करे के, ओला क्रियानवित करे के। मन की बात ये घलो बता थे कि देश के तरक्की मां सग्रा एक सो तीस करोड देशवासी मजबूती और सक्रिता से जूना चाथे। और मैं एक बात खचित बोल हूँ, कि मन की बात मां मुला अतेक चिठिया थे, अतेक टेलीफोना थे, अतेक संदेशा मिल थे, फिर शिकायत के तत्व बहुते कम हो थे। अव कोनो कुछू मांगे हो आए, अपन बर मांगे हो आए, ऐसे एक कोठन बात गत पाँज बच्छर मा मुर ध्यान मा नहीं आये है। आप कलपना कर सका थाओ, देश के प्रधान मंत्री ला कोनो चिठि लिखाए, अव खुद बर कुछू न मांगे। ये देश के करोडों लोगन के भावना कतका उंचा हो ही। मैं जब ये जिनिस के विशलेशन कर थाओ, आप मन कलपना कर सका थाओ, मुर मनला कते एक आनंद हो थे, मुला कते एक उर्जा मिल थे। आप मन कलपना नहीं कर सकाओ कि आप मन मुला चला थाओ, आप मन मुला दवडा थाओ, आप मन मुला पल पल प्राण वान बना थाओ, और इही नाता मैं कुछ हो मिस करत रहें। आज मुरमन खुसी ले भरे है। जब मैं आखिरमक कहे रहे हूं कि हम तीन चार महिना बाद मिलबो तर लोगनमन ओखरो राजनीतिक अर्थ निकाले रहीं। और लोगनमन कहीं कि अरे मोदी जीला कतेक आत्म विश्वास है, उनमनला भरोसा है, आत्म विश्वास मोदी के नही रहिस। ये विश्वास आपके विश्वास के आधार के रहिस। आपे मन रहे हो जिन मन विश्वास के रूप ले ले हो और इही पाए के सहज रूप मा आखरी मन की बात मा मैं कहीं दे रहे हो कि मैं कुछ महिना बाद फिर आप मन करा आहूं। असल मा मैं आए नहीं हाँ। आप मन मुला लाय हाओ, आप मन मुला बिठाय हाओ, अव आप मन मुला फेरे घाओ बोले के मौका दे हाओ, इही भावना के संग चलाओ, मन की बात के सिलसिला आगू बढ़ावन, जब देश मा आपात काल लगाएगे रहिस, ता उखर विरोध खाली राजनितिक दायरा तक सि सिम्टे नहीं रहिस, जेल के सिक्चा तक आंदोलन सिम्टे नहीं रहिस, जन जन के मन मा एक आक्रोश रहिस, गवाएगे लोकतंत्र बर एक दड़प रहिस, दिन रात जब बखत मा खाना खाथन तब भोग का हो थे, इखर पता नहीं लगए, वैसनेच सामान्य जिंदगी म लोकतंत्र के अधिकार के काम मजा है, वो तब पता लग थे, जब कोनो लोकतंत्रिक अधिकार ला चीन ले थे, आपात काल मा देश के हर नागरिकला लगत रहिस कि उखर कुछ चीन ले गए है, जेखर उनखर जिंदगी मा उपयोग नहीं करेगे रहिस, वो घलो जब चीन जा थे, ता उखर एक पिड़ा, उनखर मनमा होई रहिस, और ये एक खातिर नहीं रहिस, कि भारत के समविधान हां कुछ व्यवस्था बनाए हैं, जेखर चलत लोकतंत्र पन पे हैं, समाज व्यवस्थाला चलाय खातिर समविधान के घलो जरूरत हो थे, काईदा कानून न नियमले परे, लोकतंत्र हमर संस्कार है, लोकतंत्र हमर संस्कृती है, लोकतंत्र हमर बिरासत है, और वो बिरासत ललेके हम पले बढ़े मनखेान, और एक खातिर उकर कमी देश्वासी महसूस कर थे, और आपात कालमा हमन अनभाव करे रहें, और ये खातिर देश अपन बर उहां के मन्खे मन लोगतंत्र के खातिर अपन बाचे हक खातिर अधिकार आवशक्ता के परवाह न करत हुए, खाली लोगतंत्र के खातिर मद्दान किये हो। तो ऐसे एक चुनई ये देशर ससत्तर मा देखे रही स। हाले मा लोगतंत्र के महापर्व बहुत बड़े चुनई अभियान हमार देश मा संपन होी स। अमेर ले लेके गरीब जम्मो लोगन ये परव मा खुसी खुसी अपन देश के भविश्च के फैसला करे खातिर ततपर जब कोनो जिनिस हमर बहुत नजीक हो थे ता हम उखर महत्तम ला कम आक्थन उखर अध्भूत कत्य घलो अंधिका हो जाते हम ला जेन बहुमूल्य लोगतंत्र मिले है उला हम बहुत आसानी ले स्विकार मान ले थन फिर हम ला ये सूर्ता दिवात रहना चाही कि हमर लोगत जंद्र बढ़ महान है अव ये लोगतंत्र ला हमर रग मर्ठिया मिले है कई सदी के साधना ले पीढ़ी दर पीढ़ी के संसकार ले एक विशाल व्यापक मन के अवस्था ले भारत मा दूहजार उन्नीस के लोगसभा के चुनई मा एक सट करोड ले जादा लोगन वोड दे 61 करोड ये संख्या हमन ले बहुत समान लग सकत है फिर दुनिया के हिसाब ले मैं कहूँ तब अगर एक चीन ले हम छोड दे तब भारत मा दुनिया के कोनो भी देश के आबादी ले जादा लोगन वोड दे रहिन जदका मदाता मन 2019 के लोगसभा चुनई मा वोड दे इन उनकर संख्या अमेरिका के कुल जन संख्या ले घलो जादा है लगभग दो गुना है भारत मा कुल मदाता के जदका संख्या है वो जम्मो यूरोप के जन संख्या ले घलो जादा है ये हमार लोगतंत्र के विशालत और व्यापक्ता के चिनहारी करा थे। ये महायग्यल सफलता पूर्वक संपन कराय खातिर जिहां अर्धसैनिक बलके करीब तीन लाग सुरक्षा कर्मी अपन दाइत्व निभाईन उहें अलग आने आने राज्यमा बीस लाख पुलिस कर्मी मन घलो परिश्रम के पराकास्था देखाईन। इही लोगन के कड़ा महिनत के परसादे ये पईत पाचु बारी ले घलो जादा मद्दान होईस। मद्दान खातिर जम्मो देश मा करीब 10 लाख पुलिंग स्टेशन, करीब 40 लाख ले जादा EVM मशीन, 17 लाख ले जादा VVPAD मशीन आप मन कलपना कर सका थाओ, कतिक बड़े ताम जाम। ये सब ये पाय के करेगेईस, ताकि ये सुनिश्चित किये जा सके कि कोनों मद्दाता अपन मताधिकार ले वन्चित न होए। अरुनाचल प्रदेश के एक रिमोट इलाका मा खाली एक महिला मद्दाता खातिर पोलिंग स्टेशन बनाएगेईस। आप मनला ये जान के आश्यर होई कि चुनाव आयोक के अधिकारी मनला उहां पहुंचे मा दू-दू दिन के जात्रा करना पड़िस। इही तो लोगतंत्र के सच्चा सम्मान है। दुनिया में सब ले जादा उँचाई मा इस्थित मद्दान केंद्र घलो भारत मा है। ये मद्दान केंद्र हिमाचल प्रदेश के लाहौल इसफिती छेत्र मा 15,000 फिट उँचाई मा इस्थित है। एक हर अलावा एक चुनाई मा गरप से भरने वाला एक तथ्य घलो है। शायद इत्यास मा पहली घाओ ऐसे होईस कि माई लोगन पुरुष मन जैसे उच्छा संग मद्दान करिन। ये चुनाई मा महिला औपुरुष के मत्दान प्रतिशत करीब करीब बराबर है। एक रेले जुड़े एक और उत्सा वर्धक तथ्य ये है कि आज संसद मा रिकार्ड 78 महिला संसद ही। मैं चुनाव आयोगल और चुनाव प्रक्रिया ले जुड़े प्रत्येक व्यक्तिला बहुत बहुत बधाई देवा थाओ और भारत के जागरुक मद्दाता मनला नमन कर थाओ। मुर मयारुग देश के रवईया हो। आप मन कईयों घाओं मुर मुह ले सुने हो हू। बुके नहीं बुक। मुर आगरह रहिस की काहम स्वागत सतकार मा फूल के जगह किताब दे सकतन। तबले बहुत जगह लोगन किताब दे लगे हैं। मुला हाले मा कोनो मनखे प्रेम चंद की लोकुप्रिय कहानिया नाओं के पुस्तक देन। मुला बहुत अच्छा लागिस। हाला कि बहुत बख़त तो नहीं मिल पाए। फिर प्रवास के दौरान मुला उनकर कुछ कहानी फेर पढ़े के मौका मिल गे। प्रेम चंद मन अपन कहानी मा समाज के जिन यथार्त चित्रन करे हैं। पढ़त बख़त उनकर छवी आपके मन मा बने लग थे। उनकर लिखे एक एक बात जिवन्त हो उठ थे। सहज सरल भाका मा मानवी सववेदना मनला अभिवक्त करे वाले उनकर कहानी मौर्मनला घलो छोलेईस। उनकर कहानी मा समूचा भारत के मनो भाव समाही थे। जब मैं उनकर लिखे नशा नाम के कहानी पढ़त रहें। तब मौर्मन अपन आप समाज मव्याप्त आर्थिक विश्रमता कोती चल देईस। मुला अपन युवावस्था के दिन सूरता आगे कि कैसे ये विशय उपर रात रात भर भर भास होवत रहिस। जब इंदार के बेटा इश्वरी और गरीब परिवार के बीर के ये कहानी ले सीख मिल थे कि अगर आप सावधान नहीं हो तब पुरा संगती के असर कब चड़ जाते पता नहीं लगए। दूसरा कहानी जिन मूर मनल अंदर तक छूलेस वो रहिस इदगाह। अपन चरम मा पहुचा थे। एक कहानी के आखरी लाइन बहुते भाव करने वाला है। काहे कि इमें जिन्गी के एक बहुत बड़े सच्चाई है। बच्चे हामिद ने बुढे हामिद का पाट खेला था। बुढया अमीना बाली का अमीना बन गई थे। अईसने एक बढ मारमिक कहानी हैं पूस की रात। एक कहानी मा एक गरीब किसान जिन्गी के विडंबना के सजीव चित्रन देखे ला मिल थे। अपन फसल नश्ट होए के बाद घलो हल्दू किसान एक हातिर खुश हो थे कि अब उला कड़कत जाड मा खेत मा सोना नहीं पढ़ी। हाला कि ये कहनी लगभग सदी भर पहली के हैं फिर एकर प्रासंगिक्ता आज घलो उतकेच महसूस हो थे। इला पढ़े के बाद मुला एक आने रकम के अनभूती हो इस। जब पढ़े के बाद हुआ थे तो कुनू मीडिया मा मैं किरल के अक्षरा लाइबरीरी के बारे मा पढ़त रहें। आप मनला जान के अजरज हो ही कि ये लाइबरीरी इडुकी के घना जंकल के बीज बसे एक गाउ महें। इहां के प्राथमिक विद्याले के शिक्षक पी के मुरली धरन और चाय के नानुक दुकान चलाये वाले पी भी चिन्ना थंपी। ये दोनों मनखे म ये लाइबरीरी खातिर अथक परिश्रम किये हैं। एक समय ऐसे भी रहिस जब गठर मा भरके और पीठ उपर लाद के इहां पुस्तक लाएगे रहिस। आज ये लाइबरीरी आदिवासी बच्चा मनसंग हर कोनुला एक नवा रद्दा दिखावत है। गुजरात मा गुजरात अभियान एक सफल परियोग रहे है। लाखों के संख्या मा हर आयू वर्ग के मनखे मन पुस्तक पढ़े के ये अभियान मा हिस्सा लेन। आज के डिजिटल दुनिया मा गूगल गुरू के बखत मा मैं आप मन ले घलो आगरा करूं। कुछ समय निकाल के अपन नरेंद्र मोदी एप उपर जरूर लिखें ताकि मन की बात के जम्मो सुनईया घलो एकर बारे मा जान पाएं। मुर्मयारूप देश के रवया हो। मुला ये बात के खुशी है कि हमर देश के मन खेमन वो बुद्दा के बारे मा सुचत हैं। जिन न केवल वर्तमान बलकि भविष्य खातिर घलो बड़े चुनउती है। मैं नरेंद्र मोदी एप और माई जियोवी उपर आप मन की टिपनी पढ़त रहे हूं। और मैं देखे हूं कि पानी के समस्याला लेके कई मन खेमन बहुत कुछ लिखे हैं। बेलगावी के पवन गौराई, भुवनेश्व पानी के हमार संस्कृती मां बहुत बड़े महत्तम है। रिग वेत के आपह सुक्तम मां पानी के बारे मां कहेगे है। मां के सही, माने मात्रवत अपन असीसा दें, अपन कृपा हमर उपर बरसावत रहें। पानी के कमीले देश के कई हिस्सा हर बच्छर प्रभावित हो थे। आपनल आश्यर हो ही के बच्छर भरमा बरसाले जिन पानी मिल थे, ओखर खाली आठ प्रतीशत हमर देश में बचा अब समय आगे है, इस समस्या के समाधान निकाले जाए। जम्मो बिसय उपर जल्दी फैसला लिये जा सकी। कुछ दिन पाच्छू मैं कुछ अलग करे के पर्यास करें। मैं देश भर के सरपंच मनला पाती लिखें। ग्राम प्रधान मनला मैं ग्राम प्रधान मनला लिखें। कि पानी बचाय खातिर, पानी के संचय करें खातिर, बरसा के बून पून पानी बचाय खातिर, वो मन ग्राम सभा के बैटका बुला के गाउवाला मन संग बैट के विचार विमर्ष करें। मुला प्रसनता है कि उनमन ये कामबर पूरा उत्सा दिखाईन, और ये महिना के 22 तारीक के हजारों पंचायत मा करोणों लोगन मन श्रमधान करिन, गाउव गाउव मा लोगन मन जल के एक एक बून के संचय करें के संकलप लेन। आज मन की बात कारिक्रम्मा मैं आप मनला एक सरपंच के बात सुनाना चाहा थाओ। सुनाओ जार खंड के हजारी बाग जिला के कटक मसांडी बलाग के लुपुंग पंचायत के सरपंच हम जम्मो मनला का संदिशा दे हैं। मोर नाव दिलिप कुमार रविदास है पानी बचाय खातिर जब प्रधान मंत्री जी हमनला चिठ्ठी लिखिन ता हमनला विश्वासे नहीं होईस के प्रधान मंत्री हा हमनला चिठ्ठी लिखे हैं। जब हमन हा 22 तारीक के गाउं के लोगनला जोर के प्रधान मंत्री के चिठ्ठी पढ़े के सुनाएं। तक गाउं के लोगनमन बहुत उत्साहित होईन। और पानी बचाय बर तर्या के सफ़ई और नवा तर्या बनाय खातिर शमदान करके अपन अपन भागीदारी निभाय बर तयार होईन। बरसाले पहली ये उदिम करके आने वाला समय मा हमनला पानी के कमी नहीं होई। ये अच्छा होई कि हमार प्रधान मंत्री हा हमनला ठीक समय मा चेतादेन। बिर्सा मुंडा के भुईया जिहां प्रकृति के संग ताल मेल बिठा के रहना संस्कृति के हिस उहां के लोगनमन एक घाओं फेर जल संरक्षन खातिर अपन सक्री भूमिका निभायवर तियार हैं। अपन गाओं मा जैसे जल मंतिर बनाये के प्रत्यूगिता मजूट के हैं। जैसे की मैं कहें। सामोहिक पर्यास ले बड़ सकारात्मक परणाम प्राप्त हो सकते। जम्मो देश मा जल संकटले निप्टे के कोई एक फर्मूला नहीं हो सकते। एकर खातेर देश के आने आने हिस्सा मा आने आने रकम ले पर्यास किये जाते। फिर सब के लक्ष एके है और वो है पानीला बचाना जल संरक्षन। पंजाब मा निकासी लाइनल ठीक किये जाते। ये पर्यास ले पानी रुके के समस्या ले छुटकारा मिलते। तेलंगाना के थेमाई पल्ली मा टंकी के निर्मान ले गाउं के लोगन मन के जिन्गी बदलते। राजस्थान के कबिरधाम मा खेत मा बनाएगे छोटे तर्याले एक बड़े बदलाव आए है। विश्वास है कि ये रकम के कत को पर्यास करे जाते। अव जब हम एक जुट होके मजबूती ले पर्यास करथन ता असंभाल घलो संभाव कर सकतन। जब जन जन जुरही जल बच्छी। आज मन की बात के माध्यम ले मैं देश्वासी मन ले तीन ठन अनुरोत कर था। मुर पह जल संरक्षन खातिर एक जन आंदोलन शुरू करन। हम जम मन मिलके पानी के हर बूनल बचाय की संकलब करन। और मोर्तो विश्वास है कि पानी परमिश्वर की दिये परसाध है। पानी पारस के रूप है। पहली कहे जाए कि पारस के छुएले लोहा सोना बन जा थे। मैं बचाय खातिर एक जाग रूपता अभियान के शुरुवात करन। एमें पानी ले जुड़े समस्या के बारे मां बतावन, संगे संग, पानी बचाय के तरीका के प्रचार प्रसार करन। मैं विशेस रूप ले, आने आने छेत्र के हस्ती मन ले, जल संरक्षन खातिर अभिन अभियान के नेत्रित्व करे के आग्रा करत हो। फिल्म जगत हो, खेल जगत हो, मीडिया के हमर संगवारी मन हो, सामाजिक संगठन ले जुड़े लोगन हो, सांस्कृतिक संगठन ले जुड़े लोगन हो, कथा किर्तन करईया लोगन हो, हर कोनो अपन अपन तरीका ले ये आंदोलन के नित्रित्टो करें, समाजला जगाएं, समाजला जोडएं, समाज के संग जुटाएं, आपन देखाओ, अपन आखी के आघूमा हमन परिवर्तन देख पाबो, देश्वासी मनले मुर्ध दूसरा अनुरोध है, हमर देश्मा पानी के संरक्षन खातिर कई पारंप पर एक तरीका मनला साजा करें के आग्रा करताओं, आप मन मनले कोनोला अगर पोर बंदर पूज बापू के जरम इस्थान जायके मौका मिले होई, तब पूज बापू के घर के पाचु एक दूसरा घर है, उहां दूसर बच्छर जुन्ना पानी के टांका है, आज घलोओ म में पानी है, और बरसात के पानी रोके के ब्यवस्था है, तमय हमेशा कहत रहें कि जेन भी किर्ती मंदिर जाएं, ओमन पानी के टांकाला खचित देखाएं, ऐसे कई रकम के परियोग हर जगा होई, आप जम्म मनले मौर तीसरा अनरोध है, जल संरक्षन के दिशा मा पूर्ण योगदान दिवया मनखे के स्वयम सेवा सस्था मनखे और ये छेत्रमा काम करिया हर मनखे के उनकर जेन जानकारी होई, ओला आप मन साझा करें, ताकि एक बड़ सम्रिद्ध पानी बर समर्पित, पानी खातिर सक्रिय संकठन के मनखे के एक डाटा बेज बनाए ज आवाओ, हम जल संरक्षन ले जुड़े जादा ले जादा तरीका के एक सूची बना के लोगनल जल संरक्षन खातिर प्रिरित करन, आप जम्मो मन हैस्टेग जनशक्ती फोर जल शक्ती हैस्टेग के उप्योग करके अपन सामगरी साजा कर सकत हो, मुर मयारूप देश के बैया हो, मुला एक अव बात खातिर घलो आपके आभार व्यक्त करना है, और दुनिया के लोगनमन के घलो आभार व्यक्त करना है, 21 जून के फेर एक घाओ, योग दिवस्म, जनसक्रीता के संग, उमंग के संग, एक एक परिवार के तीन तीन चार चार पिढ़ी मन, एक सग आपके योग दिवसला मनाईन, संपून स्वास्त संरक्षन बर जन जागरुकता आए है, ओमें योग दिवस के महत्तम बढ़ते चले जाते, हर कोनो दुनिया के, हर कोना मा, सुरुज निकले के संग, कोनो योग प्रिमी ओकर स्वागत करते, ता सुरुज धले के पूरा जा शायदे कोई ऐसे जगा होई, जिहां मनखे होएं और योग ले न जुड़े होएं, अत का बड़े रूप योग लेले है, भारत मा हिमालय ले हिंद महासागर तक, सिया चीन ले सबमरीन तक, वायू सेना ले वायू यान वाहक तक, वातानु कुलिद जिम ले तिपत रेगि बलकि इला सामोहिक रूप मा मनाय गलोगेईश, दुनिया के कईयो देश के राष्ट्रपती, प्रधान मंत्री, जाने माने हस्ती मन, समाने मनखे मन, मुला ट्वीटर में देखाईन, कि कैसे उनमन अपन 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 देश मा योग मनाईन, वो दिन दुनिया एक बड़े ख खुशाल परिवार कस लगत रहिस, हम जम्मो मन जान्थन की एक स्वस्त समाज के निर्मान खातिर और समवेदन शील मनखे मन के जरूरत हो थे, और योग इही सुनिष्टित कर थे, इही पाय के योग के प्रचार प्रसार समास सिवा के एक महान काम है, का ऐसे सिवाला मानित दे के उला समानित नहीं किये जाना चाहिए। उधारन खातिर जापान योग निकेतन ललेवाओ, जेन योगला जम्मो जापान मा लोग प्रिय बनाये हैं, जापान योग निकेतन उहां के कई संस्थान और प्रशिक्षन पाठिक्रम चला थे, या फिर इटली के मिस एंटो नेटाज रोजी उनक्रे नाम लेवाओ, जेन आप मा प्रिरक उधारन हैं, अगर ये योगले जुडे विशय हैं, तक का भारती मन पीछे रही सकत हैं? बिहार योग विद्याले मुंगेरला भी सम्मानित करेगें, पाचु कई दशक ले योगबर समर्पित हैं, इही रकमले स्वामी राजर्शी मुनीला घलो सम्मानित क योग के व्यापक उत्सव और योग के संदेसा घर-घर पहुचाये वाला मन के सम्मान दोनों हर ये योग दिवसला खास बना देश, मुर्मयारुग देश के रवय्या हो, हमर ये जात्रा आज आरंभ हो थे, नवा भाव, नवा अनभूती, नवा संकलप, नवा सामर्थ्य फिर हाँ, मैं आज आप मन के सुझाओ के अगुरा करूँ, आप मन के विचार ले जुड़ना मुर्बर एक बहुत बड़े महत्तम के जात्रा है, मन की बात निमित है, आवाओ, हमन मिलत रहन, बात करत रहन, आप मन के भावला सुनत रहों, संजुवत रहों, समझत रहों, क आप मन मुर प्रेणा हाओ, आप मन मुर उर्जा हाओ, आवाओ, मिल बैट के, मन की बात के मंजा लेवत लेवत, जिन्गी के जिम्मेवारीला घलो निभावत चलन। फिर एक घाओ, अवया महिना, मन की बात खातिर फिर मिल बो, आप जम्मो मनला, मोर बहुत बहुत धन्यवारीला।